Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains. इस वीडियो लेक्चर से एक नया चैप्टर स्टार्ट करने वाले हैं, class 8 history का चैप्टर। चैप्टर है ruling the countryside. काफी इंटरेस्टिंग चैप्टर होने वाला है। अभी तक हमने class 8 history में क्या पढ़ा है, थोड़ा सा कनेक्ट कीजिए आप। हमने एक बेसिक आउटलाइन देखी कि हमारी जो history है उसे मॉडर्न history कहा जाता है। कब? जब ब्रिटिशर्स आए। लेकिन वो मॉडर्न नहीं, वो सही मायने में देखा जाए तो एक कॉलोनियल history है। कॉलोनियल history का हमने कंसेप्ट समझा। फिर उसमें हमने ये देखा कि ब्रिटिशर्स ट्रेडर्स बन के आए थे, ट्रेड करने आए थे, लेकिन that trade led to the territory, ठीक है, वो ट्रेड से कब टेरिटरी पे कब्जा करके बैठ गए पता ही नहीं चला, ठीक है। Battle of Buxar, battle of Plassey के बाद में, sorry battle of Plassey sequence में अगर देखें तो बैटल ऑफ प्लासी फिर बैटल ऑफ बक्सर, दोनों के ईयर्स ध्यान रखना है आपको, इंपॉर्टेंट है। फिर उसके बाद में क्या होता है कि इन दोनों बैटल्स के बाद में कहीं ना कहीं इंडियन history का एक रुख बदल गया। रुख तो बदल ही गया, उसी के साथ साथ में क्या होता है, उसी के साथ साथ में बहुत सारे और भी चेंजेस आए हैं। सिर्फ पॉलिटिकल चेंज नहीं हुआ था, ठीक है, या फिर देखा जाए कि पपेट नवाब्स बनने लगे थे, उसके अलावा भी इस चीज का एक बहुत गहरा इंपैक्ट रहा है पूरी इंडियन history पे। पूरे इंडियन आज जो हम, आज जो हम, अ, कह सकते हैं कि प्रेजेंट जी रहे हैं ना, उस चीज पे भी कहीं ना कहीं वहां पे जो चेंजेस आए history में उसका इंपैक्ट होगा ही होगा। अगर वहां चेंजेस ना आए होते तो आज हम कहीं और होते हैं, ठीक है। तो सारी चीजें रहती है, जैसे आप अगर मान लो इलेवेंथ में कुछ सब्जेक्ट लेंगे तो कहीं और जाएंगे, कुछ सब्जेक्ट लेंगे तो कहीं और जाएंगे ना, तो वैसे ही रहता है कि हमारा प्रेजेंट ही हमारे फ्यूचर को शेप करता है और हमारा जो प्रेजेंट है वो कहीं ना कहीं हमारे पास्ट से कनेक्टेड रहता है, सिंपल। तो अब देखो क्या है, relate the story with the previous chapter. अब ये जो हमारा चैप्टर है ruling the countryside, chapter के नाम में ही सारी चीजें समझ में आ जाएगी। अभी तक ब्रिटिशर्स ट्रेड के पर्सपेक्टिव से आए थे, शहर में क्या कर रहे थे, अपना कब्जा जमा रहे थे। लेकिन बैटल ऑफ बक्सर के बाद में जब दीवानी राइट्स मिल जाते हैं, क्या है दीवानी राइट्स बताऊंगा, ठीक है। तो जब, अ, बैटल ऑफ बक्सर के बाद में ब्रिटिशर्स के पास में दीवानी राइट्स वाले पावर आ जाते हैं, तो तब से क्या होता है कि अब ब्रिटिशर्स जो हैं, तो अब ब्रिटिश गवर्नमेंट क्या करने वाली है, अब ब्रिटिश गवर्नमेंट कब्जा करेगी कहां पे, कंट्री साइड में। मतलब अब वो शहर से हटके गांव तक जा रही है, ruling the countryside, ठीक है। अब ब्रिटिश गवर्नमेंट गांव में भी रूल करेगी। गांव में कैसे रूल करेगी, किसानों के ऊपर क्या करेगी, रूल करेगी। कैसे वो बताता हूं, देखो। तो relate the story with the previous chapter, battle of Plassey, battle of Buxar, क्या होता है, ठीक है। Battle of Plassey, battle of Buxar के बाद मैंने जैसे अभी आपको स्टार्टिंग में ही बता चुका हूं कि इंडियन history का कोर्स चेंज हो गया एक तरह से। क्यों? क्योंकि अब पावर ब्रिटिश गवर्नमेंट के पास आ गई थी, ठीक है। ब्रिटेन में जो पार्लियामेंट थी वहां से अब क्या किया जा रहा था, कंट्रोल किया जा रहा था ईस्ट इंडिया कंपनी को, और ईस्ट इंडिया कंपनी क्या कर रही थी, हमारे नवाब्स को कंट्रोल कर रही थी। And connect with, connect it with the ruling the countryside. कैसे, तो देखो मैं बताता हूं। बैटल ऑफ बक्सर के बाद में क्या होता है, बैटल ऑफ बक्सर के बाद में बंगाल, बिहार और ओडिशा, ये तीन प्रोविंसेस की दीवानी राइट्स किसको मिल जाती हैं, ये तीन प्रोविंसेस की दीवानी राइट्स मिल जाती हैं ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी को। आपके मन में डाउट, दीवानी राइट्स क्या होते हैं, मतलब राइट टू कलेक्ट टैक्स, ठीक है। अब टैक्स कलेक्ट करने की पावर किसके पास आ गई है, ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के पास में। अब जब ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के पास में टैक्स कलेक्ट करने की पावर आ गई है तो हमारे नवाब कैसे हो गए, हमारे मतलब जो रूलर्स थे, तो रूलर तो वही दिख रहा है कि हमारा इंडियन इंडिजीनियस नवाब है, लेकिन हमारे नवाब अब बिना दांत वाले शेर हो गए। मतलब वो रूल तो करेंगे लेकिन पैसा सब कौन संभालने वाला है? ईस्ट इंडिया कंपनी, ठीक है। अब ये जो पेंटिंग ड्रॉ की गई है तो ये कैनन के एक कैमरे से क्लिक की गई थी, नहीं, ठीक है, उस समय पे कैमरे नहीं होता था ना, तो एक पेंटिंग ड्रॉ की गई है। इसमें क्या दिखाया गया है? Robert Clive accepting the Diwani of Bengal, Bihar, Odisha from the Mughal ruler in 1765। मैंने आपको बताया था बैटल ऑफ बक्सर में मुगल रूलर को भी इंक्लूड किया गया था शाह आलम टू को, ताकि क्या हो, जीत सके हम किसी भी तरह से। बस एक बड़ा फेस दिखता है। आ, मतलब क्या हुआ था कि लड़ाई हम देखेंगे तो बंगाल के प्रोविंस से उठी थी, लेकिन मुगल रूलर को इंक्लूड कर देने से क्या होगा कि वो पैन इंडिया इमेज दे दी गई। क्यों? क्योंकि चाहे पावर कम हो गई होगी मुगल रूलर्स की, लेकिन वैल्यू तो उतनी ही थी ना, मतलब लोगों के मन में रिस्पेक्ट तो वही थी कि हाँ पूरे हिंदुस्तान का जो राजा है वो कौन है, मुगल एम्पायर या फिर मुगल रूलर्स। तो वो वैल्यू मतलब उस तरह से एक इमेज प्रोजेक्ट करी थी। और इसीलिए रॉबर्ट क्लाइव ने जो दीवानी राइट एक्सेप्ट किए ना, तो वो मुगल रूलर से ही एक्सेप्ट करवाए किए। क्यों? क्योंकि ताकि पूरी कंट्री में ये मैसेज पहुंच जाए कि हाँ खुद हमारे कह सकते हैं कि शाहजहां ने एक तरह से मतलब जहांपनाह ने जो कहते थे ना कि मुगल रूलर जहांपनाह पूरा हमारा सब क्या देखने वाले, संभालने वाले पूरे देश के जो रूलर्स हैं, उन्होंने ही क्या किया है, ब्रिटिशर्स को, ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी को दीवानी राइट दिया है, राइट टू कलेक्ट टैक्स दिया है, ठीक है, ये हो गया। तो ये स्टोरी से आप कनेक्ट करना आप कि जब टैक्स कलेक्ट करने की पावर आ गई ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के पास में, तो उसका इंपैक्ट क्या रहने वाला है, उसका इंपैक्ट रहने वाला है हमारी पूरी सोसाइटी के ऊपर, खास करके ruling the countryside, ठीक है। तो जो कंट्री साइड, जो गांव है, तो गांव में अब उस, देखो आज तो क्या इंडस्ट्रीज होती है, तो इंडस्ट्रीज से टैक्स कलेक्ट किया जाता है, लेकिन उस समय पे मेन सोर्स ऑफ टैक्स कौन होता था? पीजेंट्स, किसान। तो अब किसान जो गांव में रह रहे हैं उन सभी किसानों के ऊपर इंपैक्ट पड़ने वाला है किस चीज का, ये ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के पास जो दीवानी राइट्स आ गई है उस चीज का। फाइन, आगे देखो क्या है। तो what we are going to study in this chapter, पूरे चैप्टर की मैं आपको आउटलाइन बता देता हूं। ये एक बेसिक Introduction वीडियो है, जैसा हम हर बार डिस्कस करते हैं, तो चैप्टर है किस बारे में वो मैं आपको बताता हूं। देखो हम क्या पढ़ेंगे कि कंपनी किस तरह से नवाब बनती है, दीवान बनती है, ठीक है। कंपनी बिकम दी दीवान, दीवानी राइट्स मिल गई ना, तो अब वो क्या करने लगेगी, uh, सारा टैक्स कलेक्ट करेगी, ठीक, उसके क्या इंपैक्ट होंगे वो हम आपको बताएंगे। फिर उसके बाद में क्या है, रेवेन्यू फॉर द कंपनी। अब देखो क्या है, टैक्स तो कलेक्ट करेगी जैसे मैंने अभी बताया। अब टैक्स इंडस्ट्रीज तो चलती नहीं थी उस समय पे, तो टैक्स कहां से मिलेगा उसे? एग्रीकल्चरल सेक्टर से, मतलब जितने भी किसान हैं, जो भी कंट्री साइड में पीजेंट्स रह रहे हैं, उनसे टैक्स कलेक्ट करेगी, ठीक है। लेकिन यहां पे बहुत सारी प्रॉब्लम्स थी, क्या प्रॉब्लम्स थी वो सारा सब कुछ हम चैप्टर में पढ़ेंगे, ठीक है। तरह तरह की प्रॉब्लम्स निकल के आई कि कैसे टैक्स कलेक्ट किया जाए, ठीक है। तो टैक्स कलेक्ट कैसे किया जाए उस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए सॉल्यूशंस निकाले ब्रिटिशर्स ने। तो सॉल्यूशंस में उन्होंने अलग अलग टैक्स कलेक्टिंग सिस्टम लेके आए।
अलग अलग टैक्स कलेक्टिंग सिस्टम में सिस्टम में उन्होंने महलवारी सिस्टम लाए, रोयतवारी सिस्टम लाए, ये सारी चीजें हम क्या करेंगे और आपकी इस बार इस चैप्टर में पढ़ने वाले हैं, ठीक है। तो ये सिस्टम्स क्या थे, ये सिस्टम्स की लिमिटेशन क्या थी वो भी समझेंगे। उन्होंने सिस्टम तो लिया है, मतलब ये सोल्यूशन लेके आए कि हाँ ऐसे टैक्स कलेक्ट करेंगे हम, लेकिन क्या इस तरह से टैक्स कलेक्ट करना बेनिफिशियल रहेगा, तो उसमें क्या लिमिटेशंस थी, महलवारी में, रोयतवारी में क्या लिमिटेशन थी वो देखेंगे हम, ठीक है। फिर क्रॉप्स फॉर यूरोप, तो फिर हम देखेंगे क्या कि ये एग्रीकल्चरल सेक्टर के ऊपर टैक्स लगा रहे हैं, ठीक है। अब लेकिन क्या होता है कि ब्रिटेन में जैसे जैसे इंडस्ट्रीज डेवलप होती है तो इंडिया में जो क्रॉप्स ग्रो की जा रही थी वो टैक्स तो दे रही थी ब्रिटिशर्स को, ठीक है। उसी के साथ साथ में उन्होंने देखा कि ये क्रॉप्स कहां जा सकती है, यूरोप में जा सकती है, हमारी इंडस्ट्रीज में क्या होगा, रॉ मटेरियल बन सकती है। तो उन्हीं क्रॉप में से जैसे एक क्रॉप कौन सी थी, इंडिगो। अब इंडिगो जो थी तो यूरोप क्या की जाती थी, एक्सपोर्ट की जाती थी हमारे देश से, ठीक है। और अब वो जब इंडिया से एक्सपोर्ट की जाती थी, ब्रिटेन इंडिया की तरफ रुख कर लेता है, तो इसमें भी कुछ प्रॉब्लम्स निकल के आती है। हमारे इंडिगो कल्टीवेटर्स को क्या प्रॉब्लम फेस करना पड़ी, ठीक है, पूरी जो कंफ्लिक्ट थी वो कंफ्लिक्ट क्या थी, ये सारी चीजें हम क्या करने आ रहे हैं कॉम्प्रिहेंसिवली। देखो तो चैप्टर को अगर देखोगे तो दो पार्ट में है चैप्टर। यहां पे तो एक पूरा ये देखेंगे कि जब ये दीवान बनते तो टैक्स कलेक्शन और टैक्स कैसे कलेक्ट किया गया, क्या प्रॉब्लम्स आई, वो सारा पार्ट हो गया। और दूसरा पार्ट जो देखोगे आप तो इसमें हम फिर स्पेसिफिकली इंडिगो, इंडिगो जब इंडिया से यूरोप जा रही है, यूरोप जा रही है तो क्या प्रॉब्लम्स आ रही है, हमारे पीजेंट्स ने क्या फेस किया, तरह तरह के जो इंडिगो कल्टीवेशन सिस्टम्स थे, ठीक है, निज सिस्टम, रॉयट सिस्टम, वो सारा सिस्टम समझेंगे। और एक फेमस ब्लू रेबेलियन पढ़ेंगे जो हमारे देश में ब्लू रेबेलियन हुआ था, ये नहीं सुना होगा आपने अभी तक, ठीक है। अभी तक जो हिस्ट्री पढ़ी है उसमें आपने ब्लू रेबेलियन के बारे में नहीं सुना होगा। तो ये ब्लू रेबेलियन क्यों हुआ था, क्या हुआ था, उसके बाद में क्या हुआ, ये सारी चीजें कॉम्प्रिहेंसिवली इस बार हम पढ़ने वाले हैं। Class 8 की हिस्ट्री बिलीव मी बहुत इंटरेस्टिंग है, अभी आपको पिछले चैप्टर में पता चल ही गया होगा, ठीक है। तो उसी नोट के साथ में हम क्या करने वाले हैं, इस चैप्टर को नेक्स्ट वीडियो लेक्चर से वन बाय वन एक एक टॉपिक को कॉम्प्रिहेंसिवली एक्स्ट्रा डिटेल्स के साथ पढ़ते चलेंगे ताकि पढ़ने में मजा आए। फाइनली इस चैप्टर, इस वीडियो लेक्चर को हम यही खत्म करते हैं। किसी प्रकार का कोई डाउट है तो feel free to ask in comment section. Till then stay connected, keep learning. Thank you, thank you very much.